Hello Friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल Simple Home Gardening पर। दोस्तों आज की इस Video में हम जानेंगे कि VNR guava के प्लांट को कैसे लगाया जाता है, कौन सा टाइम इसके लिए बेस्ट होता है, इसकी केयर कैसे की जाती है, इसका फ्रूटिंग टाइम कब होता है, इस पर आप ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूट कैसे ले सकते हैं, फ्रूट का साइज कैसे बड़ा कर सकते हैं, इसकी सारी जानकारी आज की इस Video में आपको देने वाला हूं। तो पूरी जानकारी के लिए हमारे इस Video को लास्ट तक जरूर देखिएगा। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो मेरे चैनल Simple Home Gardening को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि मेरी आने वाली Video की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों आइए जानते हैं कि VNR guava के प्लांट को आप कब लगा सकते हैं। तो इसके लिए इसे लगाने का बेस्ट टाइम Rainy season होता है, बरसात के मौसम में, जून जुलाई के मौसम में जब मानसून शुरू होती है तो उस समय आप इसे लगा सकते हैं, वही इसका बेस्ट टाइम होता है। ऐसे तो आप पूरे ईयर इसे लगा सकते हैं, लेकिन बेस्ट टाइम बरसात का मौसम होता है। बरसात का मौसम में इसे आप आसानी से गार्डन में अपने लगा सकते हैं। इसे आप चाहें तो कंटेनर में भी लगा सकते हैं। अब बात करते हैं कि इसे किस टाइप के पौधे को हम अपने गार्डन में लगाएं ताकि हमें जल्दी फ्रूट मिल जाए। तो दोस्तों VNR guava के जो प्लांट होते हैं इसे आप Seeds के थ्रू भी लगा सकते हैं, Airlayering के थ्रू भी लगा सकते हैं और Grafting के थ्रू भी लगा सकते हैं। लेकिन Seeds के अगर बात की जाए तो Seeds के द्वारा लगे हुए प्लांट में फ्रूट आने में थोड़े टाइम लग जाते हैं, इसलिए आप हमेशा ही ग्राफ्टेड प्लांट या Airlayering के थ्रू तैयार किए गए प्लांट को ही लगाएं ताकि आपको जल्दी फ्रूट मिल जाए। आप चाहें तो 18 से बीस, 20 इंच के कंटेनर में इस प्लांट को ग्राफ्टेड प्लांट, इसके ग्राफ्टेड प्लांट को कंटेनर में लगा सकते हैं, आपको उसमें भी ये फ्रूट दे देंगे। दोस्तों ये बहुत ही अच्छी अमरूद की वैरायटी मानी जाती है, बहुत ही पॉपुलर VNR guava का अमरूद की वैरायटी माना जाता है। अब आइए जानते हैं कि इसका फ्रूटिंग टाइम कब होता है। तो दोस्तों ये साल में लगभग दो बार फ्रूटिंग देते हैं, एक जून जुलाई और दूसरा दिसंबर जनवरी के समय ये दो बार फ्रूट देते हैं। जून जुलाई में ये ज़्यादा फ्रूट देते हैं, लेकिन दिसंबर जनवरी की अगर बात की जाए तो जून जुलाई की अपेक्षा ये दिसंबर जनवरी कम फ्रूट देते हैं। अब बात कर लेते हैं कि फ्रूट लेने का तरीका इस पर हमें कैसा करना चाहिए। दोस्तों फ्रूट लेने का तरीका इस पर यह है कि जब आपका प्लांट छोटा रहे, अगर आपका ग्राफ्टेड प्लांट छोटा रहे, लगभग 6 से 8 मंथ में ही इस VNR guava के प्लांट में फ्लावर और फ्रूटिंग आने लगते हैं। लेकिन उस समय अगर आप इसमें फ्रूट लेते हैं तो आपका प्लांट बिल्कुल ही ग्रोथ उसका रुक जाएगा, ये बड़ा नहीं होगा, क्योंकि फ्रूट बनाने में ही प्लांट्स का सारा न्यूट्रिशंस और एनर्जी इन्वेस्ट हो जाएगा, जिसकी वजह से प्लांट अपनी ग्रोथ रोक देगा। इसलिए आप छोटे पौधे में कभी भी ज़्यादा फ्रूट न लें। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये मेरा एक VNR अमरूद का प्लांट है, जिसकी एज की अगर बात की जाए तो ये मेरा डेढ़ साल का प्लांट है और इसमें कुछ फ्रूट्स लगे हुए हैं, कुछ और फ्रूट्स मेरे लगे हुए थे लेकिन मैंने उसे हार्वेस्ट कर लिया है। दोस्तों कम से कम एक साल का जब आपका पौधा हो जाए उस समय ही आप इसमें फ्रूट लें। छोटे पौधे में आप फ्रूट ना लें, नहीं तो आपका पौधे का विकास बिल्कुल नहीं होगा। जब आपका पौधा दो साल का हो जाए तो आप इसमें ज़्यादा फ्रूट ले सकते हैं, लगभग तीस से चालीस तक फ्रूट ले सकते हैं। अब जानते हैं कि VNR के GUAVA में आप bagging कैसे कर सकते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैंने इसमें अपने सारे फल में bagging किया हुआ है। bagging करने से बहुत फ़ायदा होता है दोस्तों। bagging करने से सबसे पहला फ़ायदा ये है कि आपके GUAVA पर कोई भी कीड़े मकोड़े इंसेक्ट्स नहीं बैठेंगे, जिसकी वजह से आपका जो GUAVA का फ्रूट है फ्रेंड्स, जो GUAVA फ्रूट है वो ख़राब नहीं होगा। bagging करने के लिए आप एंटी फॉग पॉलीथीन या फोम नेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सब ऑनलाइन आपको इजी मिल जाते हैं। अगर वो आपके पास नहीं है तो आप नॉर्मल पॉलीथीन से भी इस, इसकी bagging कर सकते हैं, जैसा कि मैंने किया है। bagging करने से आपके फ्रूट का कलर काफ़ी अच्छा होता है, फ्रूट में मिठास आता है, फ्रूट का साइज भी काफ़ी इंक्रीज करता है, फ्रूट में कोई दाग धब्बा नहीं होता है। इसलिए हमेशा ही आप अगर VNR अमरूद के पौधे को आप अपने गार्डन में लगाते हैं तो उसकी फ्रूट में आप bagging ज़रूर करें ताकि आपको हेल्दी फ्रूट मिल सके। आइए अब जान लेते हैं कि इसमें खाद कब देना चाहिए। तो दोस्तों हम बात करते हैं खाद की। खाद देने का इसमें दो टाइम आप खाद दे सकते हैं, साल में दो बार यानी खाद दे सकते हैं। पहला, आप जब इसकी फ्लावरिंग शुरू हो जाए, जब इस पर फूल लगने लगे, उस समय आप खाद दे सकते हैं। दूसरा, फरवरी में जब ये नई नई ग्रोथ निकालते हैं उस समय भी आप खाद दे, दे सकते हैं। इसमें गोबर की खाद की अगर बात की जाए, कोई भी ऑर्गेनिक खाद, चाहे गोबर के खाद हो चाहे वर्मी कंपोस्ट हो, ये दोनों खाद इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आप चाहे तो केमिकल खाद भी इसमें दे सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं इसकी फ्रूट के बारे में कि इसकी फ्रूट की क्वालिटी कैसी होती है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैंने अपने पौधे से एक बड़ा सा फ्रूट तोड़ लिया है। इसका वेट लगभग आधा केजी के आसपास है। VNR अमरूद जो होते हैं फ्रेंड्स, इनका फल का साइज काफ़ी बड़ा होता है। बड़ा फल लेने का एक ट्रिक भी होता है, लेकिन ये लगभग आधा से एक केजी तक हो सकते हैं। बड़े फल लेने का ट्रिक ये है कि अगर आपका प्लांट दो साल का है, उसमें अगर 40 फ्रूट लगे हुए हैं, तो उसमें से जब आपका फ्रूट नींबू के आकार का रहे तो उस समय ही आप उसमें से 20 फ्रूट को तोड़कर हटा दें, ताकि बचे हुए 20 फ्रूट में ही प्लांट्स का सारा न्यूट्रिशन और एनर्जी उसी 20 बचे हुए फ्रूट को मिले, जिससे आपके फ्रूट काफ़ी बड़े हो जाएंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये कितना अच्छा गुड लुकिंग फ्रूट है, इसमें कितनी अच्छी चमक है, फ्रूट का साइज भी आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा आपको दिख रहा होगा। दोस्तों ज़्यादा फ्रूट लेने से आपके प्लांट के जो फ्रूट के साइज होंगे वो छोटा हो जाएंगे, इसलिए आप कम फ्रूट लें और बड़ा फ्रूट लें। bagging करने के बाद आप उसमें से कुछ फ्रूट को bagging करने से पहले ही तोड़ दें और बचे हुए प्लांट फ्रूट को bagging कर दें ताकि आपके फ्रूट का साइज बढ़ सके। इसकी कीपिंग क्वालिटी की अगर बात की जाए तो ये एक फेमस पॉपुलर variety होता है VNR guava. इसकी कीपिंग क्वालिटी बहुत अच्छी होती है क्योंकि इसमें Seeds बहुत ही कम होते हैं। Seeds कम होने के कारण ही इसकी कीपिंग क्वालिटी ज़्यादा होती है। इसमें पल्प ज़्यादा होते हैं, गुद्दे ज़्यादा ज़्यादा होते हैं, जिसकी वजह से इसकी कीपिंग क्वालिटी ज़्यादा होती है। इसे आप कहीं भी ले जा सकते हैं, इसकी आप फार्मिंग भी कर सकते हैं।
क्योंकि इसकी कीपिंग क्वालिटी लगभग पाँच से आठ दिन तक होती है। तो आइए एक फ्रूट को हम कट करके देखते हैं कि इसमें Seeds कितना है। तो चलिए इसे हम कट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें Seeds आपको बहुत ही कम नज़र आ जाएंगे, चारों तरफ पल्प आपको दिख जाएंगे, चारों तरफ गुद्दे आपको नज़र आ जाएंगे, Seeds बहुत ही कम है। तो इस तरह के प्लांट आप अपने गार्डन में ज़रूर लगाएं, चाहे आपके पास कंटेनर में भी इसे लगा सकते हैं, आप ज़मीन में भी लगा सकते हैं। जैसा कि आपको दिख रहा होगा, इसके चारों तरफ पल्प ही पल्प हैं, Seeds बहुत ही कम है। कम Seeds के कारण ही इसका मार्केट में भी काफ़ी अच्छा ज़्यादा डिमांड है, इसलिए इस variety को आप अपने गार्डन में ज़रूर लगाएं, काफ़ी ईजिली लग जाता है। मार्केट नर्सरी पर इसके ग्राफ्टेड प्लांट इजी अवेलेबल हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों कि ये मेरा Video आपको ज़रूर पसंद आए होंगे। दोस्तों अगर ये मेरा Video आपको पसंद आए तो मेरे Video को लाइक, शेयर और हमारे चैनल Simple Home Gardening को आप सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही साथ बेल आइकन भी जरूर दबा दें ताकि मेरी आने वाली Video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you दोस्तों।